दोस्तो अक्षे कुमार के फिल्म राम सेतू स्रीमा घुरो में पूरी तरह से चाही हुई है फिल्म बॉक्स ओफिस पर ताबरतोड कलक्शन करके कई बड़े रिकॉर्ड अपने नाम कर चुकी है दोस्तो जैसा कि आप सभी जानते होंगे दिवाली के खास मोके पर 25 अक्टूबर को ये फिल्म सिनेमा घुरो में रिलीस हुई थी और साथ मेरे लीस हुई थी बॉल्यूट के सिंगा मास महराचा आजिदेउगन की ठाइंग गॉड जा दोस्तो जहां एक तरफ राम सितू बॉक्स आफिस पर तूफानी कमाई कर रही है तो वहीं अजिदेउगन की फिल्म ठाइंग गॉड की कमाई धीमी पड़ रही है और कहीं न कहीं ये बहुत ही उदासी वाली बात है क्योंकि आजिदेउगन की इस से पहले बहुत सारी फिल्मे फ्लॉप रही उम्मीद थी कि ठाइंग गॉड दर्शकों को इंटर्टेन करेगी और फिल्म बॉक्स आफिस पर हिट होगी लेकिन राम सितू जिस तरह से बॉ लेकिन दोस्तो उससे पहले अगर आप अक्षाई कुमार और अजिदेउगन को एक बहुतिरी नभी नहीं ता मानते हैं तो इस वीडियो को दिल से लाइक कर देना दोस्तो अगर बात करें राम सेतू की तो अभिशेक शर्मा के डिरेक्शन में ये फिल्म परी थी जिसमें अक्षाई कुमार के साथ नुश्रत भरूचा और चाकलीन फर्नांडीस एहम किर्दार में असराई फिल्म का बजट लगबग 1.500 करोड उपे का था और फिल्म ने अपने पहले दिन इंडिया में 15 करोड 30 लाग उपे का नेट बॉक्स आफिस कलेक्शन क्या था तो वहीं दूसरे दिन फिल्म का कलेक्शन इंडिया से रहा था 11 करोड 40 लाग उपे और फिल्म ने अपने पहले दो दिनों में 26 करोड 70 लाग उर्पे इंडिया से कमा लिये थे और वहीं फिल्म का worldwide collection हो चुका था दो दिनों का 38 करोड 38 करोड अब बात करें तीसरे दिन याने कि आज की तो दूस्तो आज की जो morning occupancy थी वो थी 12% की और फिल्म की जो afternoon की occupancy रही वो रही 17% की तो मुझे उम्मीद है कि जो evening की और night की occupancy होगी वो लगबग 25% से भी उपर की होगी तो आज फिल्म का जो collection है वो 8 करोड उपे इंडिया से net होने वाला है वहीं फिल्म worldwide 10 करोड उपे कमाने वाली है तो अब पहले तीन दिनों में राम सेतु का जो इंडिया में net box office collection है वो 34 करोड 70 लाख उपे हो जाएगा और मुझे फिल्म का worldwide collection हो जाएगा 48 करोड उपे तो अपने पहले तीन दिनों में फिल्म 50 करोड के आगरे तक पहुँच गई है और Saturday और Sunday के advance booking चालू है तो मुझे उम्मीड है कि फिल्म box office पर आगे भी अच्छी कमाई करके सूप परिट होगी लेकिन आपको क्या लगता है कमेंट में शुरू बताईएगा